हेलो प्रेंड है आज हम दा हिंदू सखेशन आट 1956 के से शेक्षन थार्टी के बारे में डिस्कस करेंगे इसका section 19 कहता है mode of succession of two or more errors अगर दो या दो से ज़्यादा कोई errors हैं तो उनमें जो property है वो कैसे distribute होगी उसके बारे में बताया कि अगर इसका sub clause एक कहता है कि अगर कोई person without will रेथ हो गया उसका और उसके suppose करते हैं कि दो संतान हैं एक संतान के कोई अगली पिड़ी में या इसके कोई संतान नहीं है और पहले के एक बेटा एक बेटी और उसके बेटेगा एक बेटा और बेटी है मतलब दूसरे का परिवार आगे है और पहले का परिवार नहीं है तो इन्होंने कहा कि पर इस्टिप्स पर इस्टिप्स मतलब बर्व्यद और पर कैपिटा मतलब एक समू जैसे इसमें एक समू क्या है S2 है और इसका एक समू यह पूरा है तो पूरे में से इसमें ऐसा नहीं होगा कि यह नहीं कहा इन्होंने कहा कि पर कैपिटा होगी पर इसमें नहीं होगी पर कैपिटा होगी मतलब कि S1 और S2 को हाफ और हाफ प्रपर्टी जाएगी अब S1 की जो हाफ होगी वो नीचे डिवाइड होगी हाफ में डिवाइड होगी मतलब X के property ये six parts में डिवाइड होगी two parts में डिवाइड होगी S1 में half part और S2 में half part S1 का जो half part होगा वो उसके नीचे family में डिवाइड होगा तो इन्होंने कहा कि जो property है वो पर capita होगी पर strips नहीं मतलब इन में होगी और सब में बराबर नहीं अब इसके B sub clause B कहता है कि tenants in common और joint tenants tenants in common और joint tenants joint tenants का मतलब होता है कि जो property है वो divide नहीं undivided property है और tenants in common का मतलब हर एक की अलग अलग जो property है हर एक की अलग अलग तो इन्होंने कहा कि जो हर एक जो succession के द्वारा जो property मिलेगी या जो इसके द्वारा हमें कामन टेनेंट का मतलब हर एक का अलग अलग सेयर होगा तो यह बाइस सेशन बाइस रिक्षेशन के मन्तर विदाउट विल के करण जो घरती खतम हुआ उसकी जो प्रापर्टी होगी वो सबको अलग-अलग सबका सेयर होगा उसमें और जो प्रापर्टी ऐसे सेल कर दी जाए चार लोग प्रापर्टी के और हैं चारों ने सेल कर दिया तो जोइन टेनेंट्स हो गया अब सेल करने के बाद उनकी प्रापर्टी अलग-अलग डिवाइड तो इसी जो अलग-अलग share करके जो पाएगा उसको tenants in common और जो joints होते हैं एक combined property वो joint tenants कहलाते हैं तो इन्होंने कहा कि tenants in common होगा और joint tenants नहीं होगा पतलब जो without will वाले property होगी वो सबको अलग-अलग share में दी जाएगी अब section 20 कहता है right to child in warm अगर कोई बच्चा गर्म में है तब क्या होता है तो इसमें कहा गया child who was in warm at the time of and in state and in state shall have same right उसमें कहा कि अगर कोई बच्चा किसी के warm में है मतलब मदर के गर्म में बच्चा है और वो अब्यक्ति खतम हो जाता जिसकी property है और उसके दो तीन बच्चे और भी होते हैं तो जो warm में है वो जब बर्थ लेगा बर्थ के बाद उसका same right रहेगा जैसे वो उसके मरने के पहले present हो जैसे वो मरने के पहले उसके present हो सब्सक्राइब एक फादर है उसके फादर के दो बच्चे अलड़ी थे एक्स और वाई और एक बच्चा उसके वाई के गर्म में था दो महिने का और जब दो महिने का तब उसके husband की death हो जाती है तो जब उसके साथ महिने बाद वो बच्चा पैदा होगा तो उसके कितनी उलाद हो जाएंगी तीन उलाद हो जाएंगी तो अब जो husband की property थी वो three a share में equal होगी मतलब जो वाउम में था उसका भी उत्रहीं share लगेगा जितना वो उसके होने पर जिन्दा होता है अब इसका section 21 कहता है कि presumption in cases of simultaneous death अब इसमें क्या कहा गया क्या कि अगर दो ब्यक्ती क्वता मुझता है किसे खतंब ब्लच खतंब जाते हैं दो ब्यक्ती अगएव हो जाते घर से और कुछ समय बाद ये पता चलता 22 का लित हो गया अब उसमें यह नहीं पता चलता है कि पहले कौन खतम हुआ और बाद में कौन खतम हुआ तो इसमें कहा गया है कि उसको presume कर दिया जाएगा presume किया जाएगा कि उन दोनों में से जो बड़ा होगा वो उसकी death पहले हुई होगी और जो छोटा होगा उसकी death बाद में हुआ होगा ऐसा इसमें presume करा जाएगा यह section 21 में खागया अब इसका section 22 क्या कहता है एई प्रिफ्रेंसियल राइट तो अक्क्वार प्रापर्टि इन सेंटें केसे कुछ बिशिस्ट केसों में जो प्रापरटी किसी अन्वसीयति के कारण मिलती हैं तो उसके क्या रूल होनगे इसका पहले कहता है इनी इम्मोवबिल प्रॉपर्टी आप एन इन स्टेट और इनी बिजनेस जब कोई ब्यक्ति जो मर गया है उसकी प्रॉपर्टी कौन से प्रॉपर्टी इम्मोवबिल प्रॉपर्टी या उसका बिजनेस जो उसके उत्रादिकारियों को प्राप्त हो रहा है तो इन्होंने कहा कि जो class first में है जो इसके schedule class first में है उनका पहला right होगा उनका first right होगा अगर वो उस property को suppose करते हैं तीन ब्यक्ति हैं तीन में से एक property को sell करना चाहता उसको जब प्राप्त हो गई तो पहला right क्या है कि जो उसके दो लोग है उसके परिबार के जो schedule first में है पहला right उनका है कि वो property पहले उनको sell करे जब वो नहीं लेते हैं तब वो other को sell करे तो इसी तरह के इसको ABCD चार लोग है जो किसी के death के बाद में इनको property बिरती है तो A sell करना चाहता है उस property को A property को sell करना चाहता है तो पहले वो property किसको मिलेगी B को मिलेगी अब जिन B नहीं लेता है तो फिर किसको मिलेगी C को मिलेगी अब C नहीं लेता तो D उसके बाद वो आउट साइड वालों को प्रापर्टी देगा अब इसका क्लाज सबक्लाज सेकेंड कहता है कि अगर कोई जो जो अनमसीयती जिसके डेथ हुई है उसके चार उलाद है ABCD चार में प्रापर्टी उसकी इन स्टेश की डिवाइड होती है तो इन्हों कहुंभा कि अगर ए उस प्रापर्टी को सेल करना चाहता यह उस प्रापर्टी से वेनिफिट लेना चाहता बिजनेस से या इमोबिल प्रापर्टी से तो अगर उसका एग्रिमेंट नहीं हुआ है और डी उसको पर्चेस करना चाहता है लेकिन उनमें क्या होता है आमान्ट ताहन है नहीं होपाता कि दी उसका एमान्ट यसे Tea करें करने के लिए डी कोडों यह संडाल देता है की इसका जो एकुरेटत आमान्ट है वो ताहन कर दिया जाए और उस अमान्ट को मैं देक आख एक प्रापर्टी ले लूँगा क्योंकि यह क्या हो गए फस्ट सेटिविल के लोग हो गए फस्ट सेटिविल कि मतलब B C D का राइट पहले बनता है लेने का अब कोट डिसाइड कर देती है लेकिन कोट जो आडर करती है कि इतना amount A को दे करके A की property या A का business D ले सकता है अगर उस court के order से उस court के order से D satisfied नहीं होता है तो जितना उस मुकदमे में या उस application के court में जाने में expense हुआ खर्चा हुआ वो total का total कौन bear करेगा D bear करेगा वो total D खर्चा देगा क्योंकि D अपनी जरूरत के लिए court में गया था A की property का या business का दाम तैंग करने के लिए अब इसका clause second third कहता है कि अगर इन state property के चार उत्रादिखारी ABCD हैं और उन में से ए प्रापर्टी को sell करना चाहता है और उस प्रापर्टी को उसके परिवार के इन्होंने कहा कि जो प्रापर्टी का दाम बहतर देगा जो ज़्यादा प्रापर्टी का दाम देगा ए उसको प्रापर्टी देगी देगा अगर डी ज्यादा पैसा देता है भी कम पैसा देता है तो एक इसको प्रापर्टी देगा दी को देगा फिर बी को नहीं देगा औ और जब इन दोनों से तय नहीं हुगा तब वो आउटसाइड को प्रपर्टी तर्ड करेगा यह इसका क्लाउस थर्ड कहता है सेक्षें 23-24 निर्शित कर दिये हैं हटा दिये कि इसका सेक्षें 25 क्या कहता है यह मरड़नर डिश्वालिफाइड इसमें अगर हुआ कमिट्स मड़र जिसने मर्डर किया है और एबर्स दड़ अबर्स दख मिशन ऑप मड़र किया है उसने जान से मार दिया है यह मारने का प्रयास किया है तब वो property के disqualified हो गया अब एक example से समझ लेते हैं कि X एक person है जिसकी property है और उसके दो बेटे है A और B दो बेटे हैं अब B क्या करता है कि X को मार देता है जान से मार देता है या जान से मारने का प्रयास करता है ताकि X की property B को single मिल जाए X की property B को मिल जाए तो क्या होगा कि X की property अगर B ऐसी कोई घटना करता है तो B को वो property नहीं हो मिलेगी वो disqualified हो जाएगा अब इसका second example ले लेते हैं कि A भी दोनों है अब B क्या करता है A क्या करता है कि B को मार देता है क्यों मारता है कि अभी वो property कितने में डिवाइड होगी दो लोगों में डिवाइड होगी A और B में इसलिए B, A क्या करता है B को मार देता है ताकि वो property total का total कि इसको मिल जाए A को वो property मिल जाए A को वो property मिल जाए यह मार डालने का प्रयास करता है तब A क्या होगा वो disqualified हो जाएगा उस property से A को वो property नहीं मिलेगी यह section 25 में कहा कि अगर कोई person उसकी property पाने के लिए उसकी हत्या या हत्या करने का प्रयास करता है तो वो disqualified हो जाएगा वो उसकी property पाने का हगदार नहीं होगा यह section 25 में clear आप section 26 क्या कहता है Converse descendants disqualified Converse descendants disqualified By conversion to another religion जब कोई दूसरे धर में परिवर्ति हो जाता है Muslim में या other किसी religion में Children born after such conversation The descendants shall be disqualified और उसके बाद उसके बच्चे पैदा होते हैं तो वो उस property के हगदार नहीं होंगे अब इसका एक example से समझ लेते हैं एकस एक पर्षन है एकस एक पर्षन है और उसकी वाई एकस की प्रॉपर्टी है और एकस और वाई एकस और उसकी पत्नी जब हिंदू थे तब उनकी दो ओलाद हुई एकस S1 और S2 इसके पाद एकस और उसकी पत्नी ने धरम परिवर्टन कर दिया धरम परिवर्टन कर दिया दोणू मुसलिम हो गए या अधर कांट मिंच कास्टम च रहे गए और धरम परिवर्टन के बाद में एक C बच्चा पैदा होता है, धर्म परिवर्टन के बाद C बच्चा पैदा होता है, तो जो X की प्रोपर्टी थी, उसमें S1 और S2 का हिस्सा रहेगा, लेकिन C का हिस्सा उसमें से खतम हो जाएगा, C का हिस्सा क्या हो जाएगा, खतम हो जाएगा, X और Y दो हिंदू थे, उनके दो गेटे S1 और S2 था, उसमें उनकी प्रोपर्टी दिवाइड हो करके उनमें S1 और S2 मिलती है, अगर सपोस करते हैं, दूसरे में कि उसकी वाइग धर्म परिवर्टन कर लेती है, तो अगर धर् को वो सेयर, उसका सेयर, X का सेयर नहीं मिलेगा, या उससे जो अब अवलाद होंगे धर्म परिवर्टन के बाद, तो उसकी अवलादों को भी सेयर प्रोपर्टी में नहीं मिलेगा, इसका सक्षिशन 27 कहता है, सक्षिशन वेन एयर्स डिस्क्वालिफाइड, जब कोई उत् दिकारी डिस्क्वालिफाइड हो जाएगा, तो उसका सक्षिशन उसके जो अनवसियती, जो वसियत नहीं किया, उसकी प्रोपर्टी में हिस्सा कैसे मिलेगा, तो इन्होंने कहा कि अगर कोई डिस्क्वालिफाइड हो जाता है, तो उसका हिस्सा नहीं मिलेगा, कि जैसे व कुबाना जाएगा और उसको उसकी प्रापरटी नहीं मिलेंगी कि इसे 25 कहता है दिजीज डिट एक्षेक्ट टामड डिश्क्वालिफाइड अगर किसी को कोई ऐसी विमारी है कि जो ठीड नहीं हो सकती या ऐसा डिकार्ट है उसको कि जो कुछ कर नहीं सकता तो ऐसी कोई पाने से डिस्क्वालिफाइट नहीं हो सकता उसको उसका सेयर दिया जाएगा अज़ सेक्शन 29 कहता है फेलियर टुअध जब किसी परसन का कोई उत्रा-धिकारी नहीं बचा कौनसा क्लास 1 नहीं है, क्लास 2 नहीं है, एक्टनेट्स नहीं है और कॉबनेट्स नहीं है, उसका कोई उत्रा धिकारी नहीं है, तब क्या होगा? तक उसकी प्रापर्टी सरकार को नहीं हो जाएगी, और सरकार उसका जितना उसके करज वगरा होंगे, लाइबिलिटीज होंगे, वो भी सब सरकार के पास चली जाएगी, और सरकार उसको बेयर करेगा, जब वो प्रापर्टी लेगा उसकी प्रापर्टी ऐसे सरकार के पास जाएगी जैसे किसी परसन के पास जाती तो परसन उसकी लाइबिल्टी बेयर करता हूँ उसका फायदा लेता वो ऐसी सरकार के पास वो प्रापर्टी चली जाएगी और सरकार उसका फायदा लेगी और सरकार उसकी सारी लाइवेजिटीज बेयर करेगी Section 30 का कहता है Testamentary Succession Testamentary Section के कोई ब्यक्ति की Property या कोई ब्यक्ति किसी को Will वही कर सकता है जो उसको किसी भी नियम के द्वारा The Succession, The Indian Succession Act या अन्य किसी नियम के द्वारा उसको वो Right मिला हुआ है कि वो Property को Sell कर सकता वो Legal Honor है तो इन्होंने का वही Property उसकी Divide होगी जो उसकी वो Legal Honor होगा या वही Property Will के जा सकती है जिसका वो Legal Honor होगा अपने ही Share चार भाई है और Property Command मिली तो वो सबका Will नहीं कर सकता वो क्या करेगा केवल अपने Share का ही कर सकता है और जब अगर Without Will वो कतम हो जाता है तो अब उसके उत्रादिकारियों को Divide किया जाएगा तो इसका Section 30 एक से Section 19 से Section 30 तक समझ में आ गए होंगे अब ये दा हिंदू सक्षेशन आक्ट 1956 के लगबक सारे सेक्षेंस हो गए अब इसके नेक्स्ट जो हिंदू ला है नेक्स्ट एक्ट में हम नेक्स्ट पार्ट में डिसकस करेंगे ओके थैंक्यू जये हैं के लोग के लिए इसके लो बाते हैं